हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, तो रिलैक्स हो जाए। और ये कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितनी भी एनर्जी रेजोनेट है उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। इंटेंशन सही रखना है, पॉजिटिव रहना है, खुद पर वर्क करना है, सेल्फ लव सेल्फ हीलिंग करनी है। और चलिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएँ। हैप्पी मकर संक्रांति की। आप सब आप सब अच्छे से मनाएं, थोड़ा पतंग उड़ाएं, थोड़ा अपनों के साथ टाइम स्पेंड करें। देखिए, थोड़ा वक्त अपनों के साथ भी निकालना चाहिए, थोड़ा खुद पर भी वर्क करना चाहिए और हो सके तो आज थोड़ा सा चैरिटी वगैरह भी आप कर सकते हो, किसी को भी कर सकते हो जो बिल्कुल विकलांग है या फिर डॉग है, जो रास्ते पे डॉग चलते हैं, देखिए वो लोग भी भूखे रहते हैं तो उन्हें भी बिस्किट वगैरह खिलाएं। कुछ ना कुछ आप अपने दिल से किसी ना किसी की हेल्प ज़रूर करें, दिल से करें और दिल से करोगे तो भगवान, यूनिवर्स, एंजल्स, गॉड सब आपको ब्लेसिंग्स देंगे। तो आज के दिन जो भी हो, जैसे भी हो, किसी ना किसी की मदद ज़रूर कीजिए, दिल से कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखती हूँ आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए और क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो ये video <clears throat> male female married unmarried सबके लिए है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ, ध्यान से सुनना है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करें, अर्थ मदर फेरी मदर गाइड करें, ऑल आर के दिव्य शक्ति, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें, archangel Michael, archangel Uriel, archangel Gabriel, guardian angel, thank you so much, thank you, thank you so much. Spirit guide, ascended master, thank you so much. Ancestor, thank you so much. Earth mother fairy mother बड़ा ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा, दिव्य शक्ति, माता पिता, इष्ट देवी देवता, जस्ट ऑल आर के एंजल्स दिव्य शक्ति गाइड करें। नो नथिंगनेस, फाइटिंग, उड़ी बाबा ये तो फाइटिंग हो गई भैया। तभी मैं कहूँगी सेल्फ लव पे फोकस करना अपना, है ना।
इन्हें ऐसा एहसास दिलाओ, कार्ड दो दो आ गए हैं, बहुत अकेलापन है, अलोन वाली एनर्जी है, ठीक है, बहुत अलोन महसूस कर रहे हैं ये, या फिर अपने आप से ये गुस्सा कर रहे हैं या आपसे गुस्से की बरसात करने की सोच रहे हैं, ठीक है। एंजल्स प्लीज गाइड करें। हो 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 हो, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय, रामेश्वराय ओम रामेश्वराय, हरे हरे भोले नमः शिवाय, नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, जय महाकाल। इनर वर्क मैंने आपको बोला सेल्फ लव करने के लिए, देखिए आपके लिए महादेव ने खुद कहा, ब्रह्मांड की शक्ति ने खुद कहा, ठीक है, कि आप सेल्फ लव जरूर करें। इनर वर्क में सेल्फ लव भी आते हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखती हूँ क्या मैसेज देना चाहते हैं। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करें, <clears throat> माता पिता, एंजल्स, ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स, उनका मैसेज क्या है, क्या मैसेज देना चाहते हैं। Give me a chance, dream, inner strength, third party, I am fine, ego, ego आ गया बीच में, ego, loyalty, importance, sleepless nights, caste issue, honeymoon, don't ignore me, ego के नीचे डोंट इग्नोर मी। देखिए खालीपन बहुत है, अलोन वाली एनर्जी बहुत, दो तीन कार्ड्स आ चुके हैं। I like you, you are my other half, no nothingness, fighting, ठीक है, you are my other half.
बाबू, यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपको इनर वर्क करने की ज़रूरत है, मेडिटेशन की एनर्जी आई है, ठीक है। इनर वर्क एंड मेडिटेशन ये मेरे बहुत सारे व्यूअर्स के लिए आए हैं जो खुद को बदलना चाहते हैं, एनर्जी को बैलेंस करना चाहते हैं, एंजाइटी से निकलना चाहते हैं, अपनी हीलिंग करना चाहते हैं, तो ज़रूर आप मेडिटेशन करें, ओम चैंटिंग करें, सेवन चक्रा का मेडिटेशन करें, योगा एक्सरसाइज करें, अर्थ मदर से कनेक्ट रहें, पेड़ पौधे बोएं, उनको सींचे, पानी दें। जितना आप उनकी सेवा करोगे आपके अंदर उतनी हीलिंग होएगी। और आपसे ऐसे बात करोगे जैसे फेरी से बात कर सकते हो, एंजल से बात कर सकते हो, अर्थ मदर से बात कर सकते हो, आपको बहुत तरह के साइन मिलने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। वो साइन मिलने से आपके अंदर स्ट्रेंथ पावर आती है, आपको लगता है कि आपके पास डिवाइन एंजल्स, ऑल आर्कएंजल्स आपसे बातें करते हैं, ठीक है। मेडिटेशन में बहुत सारे आपके अंदर परिवर्तन होगा, ठीक है। माइंड बॉडी सोल में बहुत सारे परिवर्तन होते हैं। जब वो परिवर्तन होता है तो आपके अंदर बहुत सारी खुशियाँ मिलती है, बहुत बहुत ही अच्छा फील होता है। और आप एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, ऐसे मेडिटेशन आप करना शुरू करते हो, ठीक है। तो मेडिटेशन कीजिए, इनर वर्क कीजिए। अगर मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना हो, अगर आपको मेडिटेशन की गाइडेंस चाहिए, इनर वर्क चाहिए, कौन सा गाइडेंस, कौन सा मेडिटेशन, क्या-क्या करना है आपको, तो आप अपनी एनर्जी चेक कराकर आप मुझसे गाइडेंस भी ले सकते हो। प्रॉपर गाइडेंस लीजिए और अपने आप को चेंज कीजिए, सेल्फ लव कीजिए। या आप, आपका कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है, कहीं ना कहीं आप डगमगा जा रहे हो, तो आपको क्या करना है, या आपको रुकना है, आगे बढ़ना है, या आपको कुछ करना है, तो आप उनकी भी गाइडेंस ले सकते हो और सेल्फ लव पर फोकस कर सकते हो, मेडिटेशन कर सकते हो। तो मुझसे आप गाइडेंस ले सकते हो, एनर्जी चेक करा सकते हो और उसके लिए आपको पर्सनल रीडिंग बुक कराने होंगे। और मेरे ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कीजिए, ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए, तब सारे आप डिटेल्स दीजिए, आप कौन हो, कहाँ से हो, इंडिया से, अब्रॉड से, जहाँ से भी हो, आप मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हो। लेकिन बाबू, जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना है वही मुझे ईमेल करें, ठीक है। तो आप अपने ऊपर वर्क कर सकते हो, ठीक है। इसमें पता भी चलेगा कि आपके कौन से चक्रास ब्लॉक हैं और क्यों ब्लॉक हैं, ठीक है। तो मैं आपको गाइड कर दूंगी, ठीक है। हम्म, तो चलिए मैं मैसेज देखती हूँ। पहले एनर्जी में नो नथिंगनेस की एनर्जी है और फाइटिंग की एनर्जी है। उसके बाद इनर वर्क है, you are my other half है, ठीक है। उसके बाद स्ट्रेंथ है, थर्ड पार्टी, स्लीपलेस नाइट है, लॉयल्टी है, I am fine, social media, honeymoon, importance, caste issue, I like you, don't ignore me, ego and no nothingness. तो नो नथिंगनेस की एनर्जी ज़्यादा ही आई क्योंकि इन्हें कंप्लीशन चाहिए। देखिए, इनके मन में इस वक्त गुस्सा और फाइट चल रहा है, ये आपके साथ भी और थर्ड पार्टी के साथ भी। कहने का मतलब इनकी एनर्जी में दोनों तरफ ही गुस्सा और फाइटिंग की एनर्जी है, बट कहीं ना कहीं इनको थर्ड पार्टी से नहीं बन रही क्योंकि फाइटिंग के नीचे थर्ड पार्टी आया, ठीक है। ये सो नहीं पा रहे हैं, ठीक है। और इस एनर्जी में ये पर्सन आपको फील कर रहे हैं। ये फील क्यों करें? क्योंकि उन्हें आप चाहिए।
और ये गुस्सा ना इनके ईगो में भी तब्दील हो रहा है। कहने का मतलब हो सकता है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर ने आपके साथ कांटेक्ट करने की, कम्युनिकेशन करने की, बात करने की कोशिश की, ठीक है, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स आप उन्हें मौका बिल्कुल नहीं दे रहे हो, क्योंकि आप उन्हें अटेंशन नहीं दे रहे हो। और ये चीज़ इनके अंदर कहीं ना कहीं ये कहा जाता है ना कि अब ये आपको जताना भी चाहते हैं, देखिए ये आपको जताना भी चाहते हैं कि वो आपसे बेहद प्यार करते हैं, ठीक है, लेकिन इशू यहाँ आ रहे थर्ड पार्टी। ये फाइट तो थर्ड पार्टी के साथ भी चल रहा है, ये थर्ड पार्टी कोई भी हो सकते हैं बाबू, ठीक है, ये थर्ड पार्टी कोई भी हो सकते हैं, हर थर्ड पार्टी ऑप्शन नहीं होते, थर्ड पार्टी में पेरेंट्स भी आते हैं, मदर सिस्टर भी आती हैं, sister in law, father father figure भी आते हैं, ठीक है। तो थर्ड पार्टी हमेशा ऑप्शन नहीं होते, या फिर ये मैरिड हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस पर्सन के अंदर जो है ना, आपके अंदर जो एक विल पावर की एनर्जी आई है ना खुद को कंट्रोल करने की, मतलब आपके अंदर जो पावर आई है खुद को कंट्रोल करने की, इस बात को लेकर कहीं ना कहीं उनके मन में खलबली सी मची है। अब खलबली कह सकते हो, उथल पुथल बोल सकते हो, या अंदर से डबल की एनर्जी कह सकते हो, ठीक है, अंदर से क्रोधित भी है, क्योंकि इस कनेक्शन को ये इतना डीप फील कर रहे हैं ना, क्योंकि फाइटिंग है इनर वर्क है। यहाँ पे हो सकता है मेरे बहुत सारे व्यूअर्स आप अपने ऊपर वर्क भी कर रहे हो, ये उसका भी असर हो सकता है, या फिर अपने आप की एनर्जी को आप कंट्रोल करो, इसका भी असर हो सकता है। और इस एनर्जी को बैलेंस करने में अगर आपकी एनर्जी में बैलेंस हो रहा है तो ये बैलेंस की एनर्जी आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं इनबैलेंस एनर्जी में डाल रहा है, जहां यहाँ पे थर्ड पार्टी से फाइट हो रही है। अगर ये गुस्सा उतारते हैं तो कहाँ उतारते हैं, तो सीधे डायरेक्ट थर्ड पार्टी पर या फिर आप पर। तो आप उनसे बातचीत अगर नहीं भी कर रहे हो तो भी ये गुस्सा उतार रहे हैं, ईगो से डील कर रहे हैं। और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, ये कहना चाहते हैं कि आप मौका नहीं दे रहे हो, तो इनका मन आप पर भी गुस्से की बारिश करने की है, ठीक है, ये आप पर भी गुस्से की बारिश कर सकते हैं, ऐसी एनर्जी है। लेकिन कभी-कभी इनका दिल ऐसा भी कर रहा है कि गुस्सा और फाइट और ईगो सारा कुछ तुम, तुम पर ही उतारू, क्यों मुझे मौका नहीं दे रहे हो। तो यहाँ पे अगर आप मौका नहीं दे रहे हो तो इस वजह से इनके मन में गुस्सा भी है और फाइट करने का भी दिल कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये कंट्रोल करें। अगर ये आपसे फाइट करेंगे तो फिर आप उन्हें प्यार नहीं दोगे, और प्यार का इनका मूड बन रहा है क्योंकि हनीमून की एनर्जी है। और ये आपको कहना भी चाहते हैं, भाई तुम्हारे लिए मैं लॉयल हूँ, मैं तुम्हें ही इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ जिंदगी में, थर्ड पार्टी कोई नहीं है मेरे लाइफ में, ठीक है। कहने का मतलब इनके लाइफ में कोई थर्ड पार्टी इस तरह नहीं कि उन्होंने अपने लाइफ में उनको उस जगह को नहीं दे रखा है जहां आपकी ही जगह है, ठीक है। तो आप अगर फाइट करते हो थर्ड पार्टी को लेकर तो ये कह रहे हैं मैं पूरी रात सो नहीं पाता हूँ यार, मैं बहुत परेशान रहता हूँ। कभी-कभी इनके अंदर स्ट्रेस और गुस्सा भी बढ़ रहा है, जिस वजह से जब इनको नींद नहीं आती तो एंजाइटी भी बढ़ जाती है।
और इन्हें गुस्सा भी आ रहा है, ठीक है, इन्हें ईगो भी का मतलब ईगो भी बढ़ रहा है। तो इस पर्सन में अगर आप मौका नहीं दे रहे हो, उस पर से थर्ड पार्टी का प्रेशर, तो भैया ये किस पर उतारेंगे, ठीक है। या फिर हो सकता है कुछ व्यूअर्स अगर आप इनर वर्क करो या आप लोग में बातचीत हुई है, कांटेक्ट हुई है, तो कहीं ना कहीं आपने कुछ सुना दिया है, या थर्ड पार्टी को लेकर आपने कुछ सुनाया है, या फिर बेवजह आपसे फाइट हुई है और आप चुप हो गए हो। कुछ वर्ष आप चुप भी हो गए हो, तो भैया चलो रिश्ता ये खत्म कर देता हूं, मैं मूव ऑन कर लेता हूं। तो हमारे व्यूअर्स की एनर्जी इस तरह की नहीं है, बट वो सोच रहे हैं कि आप चुप हो गए हो तो आपने रिश्ता खत्म करने की सोच ली है, क्योंकि give me a chance, don't ignore me, आप इग्नोर कर रहे हो, अटेंशन नहीं दे रहे हो, और उन्हें लगा कि आप में काफी ईगो आ गया है। ईगो परि-, आप में ईगो कैसे आया, ये परिवर्तन कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, ये जिद्दी स्वभाव कहाँ से आया, इतने आप एनर्जी को कैसे कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है। तो ये इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि आप में इतना चेंजेस कैसे आए, आप जिद्दी हो गए, आप में ईगो आया है, आप इनसे बार बार फाइट करते हो, क्यों करते हो, क्योंकि क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं। तो ये कहना चाहते हैं कि सब कुछ सही है, सब कुछ सही है, लेकिन तुम्हारी इंपॉर्टेंस मेरी लाइफ में है, ये आपसे कहना चाहते हैं। मैं तुम्हारे साथ खुश हूं, I am fine. Loyalty, ये आपके लिए लॉयल है, ये आपके लिए पैशनेट है। हनीमून, वो आपके साथ प्यार करना चाहते हैं और ये कह रहे हैं कि इंपॉर्टेंस अगर है मेरी जिंदगी में तो सिर्फ तुम्हारी। देखिए फाइटिंग की वजह से इनके मन में गुस्सा भी आ रहा है, ठीक है, और ये गुस्सा थर्ड पार्टी पे भी उतर रहा है और थर्ड पार्टी की फाइटिंग भी चल रही है। तो कुछ ना कुछ ये एनर्जी है कि आपका विल पावर, आपके अंदर कॉन्फिडेंस, अब उनको लग रहा है कि आप उनसे ईगो से डील कर रहे हो, आप बहुत ज्यादा एटीट्यूड दिखा रहे हो। या हो सकता है कि डियर आप दोनों में फाइट हुई है और यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स चुप और खामोश हो गए हो। बहुत सारे व्यूअर्स अब आपको लगे कि मेरी खामोशी ही सारे सवालों का जवाब देगी, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स देखिए ये पर्सन मुझे जो वाइब्स मिल रही है ना, fighting, third party, sleepless night, caste issue, यहाँ पे आपके पार्टनर, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये तोड़ फोड़ भी कुछ कर रहे हैं, घर के अच्छे अच्छे सामान भी तोड़ सकते हैं, गुस्से के वजह से कुछ भी ये तोड़ फोड़ कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ जो दिख रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर की जिस तरह की एनर्जी है और ये इनके अंदर जो ईगो, गुस्सा, जिद आ रहा है, वो कहीं ना कहीं आपके वजह से हो रहा है। आप अगर अपने स्वभाव को कंट्रोल कर लिया है, आपने एनर्जी को बैलेंस कर लिया है, ये उसका परिवर्तन है।
क्योंकि ये पर्सन अपने गलत <clears throat> ये पर्सन अपने गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ठीक है। देखिए, हो सकता है स्लीपलेस नाइट किसी प्रकार का इनके अंदर ना थ्रोट चक्रा में प्रॉब्लम हो रही होगी, ठीक है। जुकाम कह सकते हो, सर्दियों में जुकाम हो जाते हैं, खांसी हो जाती है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जा रही है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर के साथ ऐसा भी हो रहा है, खांसी हो जाना यानी कि थ्रोट चक्रा ब्लॉक दिख रहा है यहाँ पे, खांसी, जुकाम, ब्रीदिंग प्रॉब्लम, बहुत गहरी सर्दी, और इस सर्दी में वो आपको फील कर रहे हैं। गुस्से के साथ साथ आप पर गुस्से के साथ साथ वो प्यार की बारिश भी करना चाहते हैं। मतलब ऐसा गुस्सा, ऐसा प्यार कि भैया वाह रे वाह, क्योंकि ये एनर्जी जो है हनीमून की ओर जा रही है, मतलब ये आपसे प्यार करना चाहते हैं। बहुत ज्यादा आपको नोटिस कर रहे हैं, स्पाई की एनर्जी है, चेस कर रहे हैं आपको, ठीक है। दिमाग काम नहीं कर रहा है इनका, क्योंकि देखिए ईगो भी है, स्लीपलेस नाइट भी, थर्ड पार्टी फाइटिंग में इनका दिमाग काम नहीं कर रहा। मुझे यहाँ पे लग रहा है इस पर्सन में एटीट्यूड, ईगो की वजह से बहुत ज्यादा आपके बारे में सोच तो रहे हैं, लेकिन आपकी कमी क्या है, आपकी जरूरत क्या है, आप क्या चाहते हो। मैं खुलकर कह दूं तो चाहत, प्यार सब कुछ है, इंपॉर्टेंस भी है, लेकिन आपको सही मायने में क्या चाहिए ये अभी तक इनके दिमाग में नहीं अट रहा है। ये प्यार, you are my other, आप वो फीलिंग्स है, प्यार है, चाहते सब कुछ है, इंपॉर्टेंस है, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं यहां पे आपको क्या चाहिए इनको अभी भी दिमाग में नहीं अट रहा। प्यार अनकंडीशनल दिख रहा है, मतलब ये जरूर यहाँ पे दिख रही है कि यहाँ you are my other half, यहाँ पे आपकी जो ट्रुथ एनर्जी है कि यहाँ पे है कि आप चाहिए, प्यार, इमोशन, ईगो है। तो देखिए यहाँ फाइटिंग जो एनर्जी मुझे दिख रही है, ये पर्सन आपसे बात भी करेंगे ना तो एकदम होता है ना, अपनी गलती को स्वीकार नहीं करेंगे, या आप थर्ड पार्टी को लेकर बात करोगे तो फोन कट कर देंगे या आपसे फाइट कर लेंगे, ठीक है, या फोन कट कर देंगे या आपसे बातचीत बंद कर देंगे या आपसे फाइट कर लेंगे। तो इस एनर्जी को बैलेंस करना आपका काम है।
तो ये आपको, आप पर नजर भी रख रहे हैं छुप छुप कर, क्योंकि आप में एटीट्यूड आया है, ईगो आया है। डोंट इग्नोर मी, ये कहना चाहते हैं तुम क्यों मुझे इग्नोर कर रहे हो, क्यों मुझे इग्नोर कर रही हो। कुछ व्यूअर्स आपकी एनर्जी अच्छी है कि अपने स्ट्रेंथ में आ रहे हो, लेकिन वो कह रहे हैं कि अगर आपको लेकर कुछ मैरिज को लेकर बात चली, कास्ट इशू और हनीमून, तो भैया ये सो नहीं पा रहे हैं, बोले मैं क्या करूं, मैं हर कोशिश कर रहा हूं, मैं हर कोशिश कर रही हूं, लेकिन मैं तुम्हारे लॉयल हूं, तुम्हारी इंपॉर्टेंस मेरी जिंदगी में है, मेरे लाइफ में है, क्यों नहीं मुझे समझ रहे हो। तो आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं। तो देखिए कास्ट इशू आ रही है, सो नहीं पा रहे हैं, थर्ड पार्टी इशू है जहां फाइटिंग चल रही है, लेकिन इन्हें आपसे भी फाइट करने का दिल कर रहा है क्योंकि आप उन्हें वो प्यार नहीं दे रहे हो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंस है, बहुत ज़्यादा लॉयलिटी की एनर्जी, कह रहे हैं मैं तुम्हारे साथ बहुत खुश हूँ, मुझे मौका दे दो, मुझे समझ लो, मुझे जान लो, ठीक है। तो ये एनर्जी है कि जो व्यूवर्स आप अपने पर वर्क कर रहे हो, ठीक है। तो चलिए ये है आपके पार्टनर की फीलिंग्स, उनका मैसेज, ठीक है। जब मिलोगे तो ये सुनाएंगे, थोड़ा नाराजगी दिखाएंगे, ठीक है, लेकिन आप लोग इनर वर्क कर रहे हो तो अच्छी बात है, ठीक है। सर्दी तो बहुत तेज है सच में भाई, अपना अपना ध्यान रखा करो भाई। सर्दियों में जो चीज़ खाए जाते हैं वो चीज़ का सेवन जरूर करना चाहिए, ठीक है। <clears throat> गर्म पानी, देखो गर्म पानी भी पीना चाहिए, थोड़ा बहुत गुनगुन गर्म हीट पानी नहीं, लेकिन हाँ थोड़ी सी ठंडी को कम कर सकते हो, लेकिन पानी पियो गर्म ही भाई। क्या हो रहा भाई, क्या है? हम्म। एंजल्स प्लीज गाइड करें मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की करंट फीलिंग्स। कंपैरिजन आ गया ना, कंपैरिजन क्यों आया? मैंने बोला ना थर्ड पार्टी से, और आज मैं आइसोलेशन क्यों नहीं समझ रहे मुझे? मैं रो रहा हूँ, मैं तड़प रहा हूँ, मेरी आंसुओं को तो देखो, मैं कुछ कह नहीं पा रहा हूँ। इसका मतलब क्या, मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ? बेहद प्यार करता हूँ। कंपैरिजन कर रहा हूँ, तुम में इतना बदलाव कैसे आ सकता है? मैं ही रो रही हूँ, मैं थोड़ा सा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप एकदम सेल्फ लव पे फोकस करो। ये गाइडेंस ले रहे थे, मुझे इसी एनर्जी में डाउट लग रहा था कि आपके पार्टनर किसी से गाइडेंस ले रहे हैं, ठीक है। भैया आप किसी से बात ना करो, लेजीनेस। <clears throat> कौन यहाँ पे? सिजोफ्रेनिया, मैंने कहा ना, आपके बदलते हुए नेचर में कुछ ना कुछ आपके पार्टनर को दिमाग में दिमाग काट रहे हैं। ओह, नो नथिंगनेस, क्या बात है। ट्रैवलिंग दिख रही है, let in go, separation, oh my god. लेकिन होगी, ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, एक नई शुरुआत होगी, ठीक है। लेट गो, ट्रैवलिंग। हम्म, तो भैया अब तो तेरा पीछा ना मैं छोड़ूँगा सोड़िए। अब आपके पार्टनर के हालात देखिए क्या हाल हो रहा है। Isolation, comparison, guidance, laziness, no schizophrenia and no nothingness. अब तो जब आप उनको मौका नहीं दोगे तो शक ही होगा ना। अरे भाई शक क्यों करते हो? सामने वाले बंदा के दिल में भी समझो कि उसके पन में भी खालीपन है, वो भी रोता ही है, रोती है। मेरे व्यूवर्स के लिए मैं बोल रही हूँ, आपके पार्टनर से ही बात कर रही हूँ। वैसे कंपैरिजन ये कर रहे हैं ना कल आज में कि आप एकदम से बदल गए हो, थोड़ा भी उनके लिए आपके अंदर दर्द नहीं है, उनकी फीलिंग्स को आप नहीं समझ रहे हो कि आपके लिए वो कितना रो रहे हैं। आइसोलेशन, घुटन हो रही है इन्हें। बाबा रे बाबा, वो तुम नहीं हो ना, वो तुम नहीं हो जिनसे मैंने प्यार किया था, तुम बदल से गए हो। गाइडेंस ले रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है, और कुछ व्यूअर्स गाइडेंस को फॉलो करना भी है आपको। एंजल्स प्लीज गाइड करें, कंपैरिजन क्यों एंजल्स प्लीज गाइड करें। अच्छा अच्छा जी, कहाँ छोड़ सकते हैं वो आपको? हम्म <laughs> मैं समझ रही थी। गाइडेंस ऐसा नहीं किसी फ्रेंड से भी ले सकते हैं, किसी और से भी ले सकते हैं, ठीक है। आपको लेकर जानकारी भी ले सकते हैं कि मैं क्या करूँ, मैं बेहद प्यार करता हूँ, समझ में नहीं आ रहा, कैसे स्टेबिलिटी ऑफर करूँ, मैं करना चाहता हूँ लेकिन नहीं कर पा रहा हूँ, किसी बात को लेकर वो नाराज़ हो गई है, वो बात नहीं करना चाहती है। जजमेंट, मैं डिसीजन लेना चाहता हूँ, उसके लिए सब कुछ करना चाहता हूँ। Wheel of fortune, wheel of fortune bottom the deck से है। हम्म, देखिए, ये कंपैरिजन कर रहे हैं आपको कल आज में। मैंने बोला ना, आप में काफ़ी चेंजेस दिख रहे हैं ना वो, ठीक है? और सबसे बात है कि सॉरी भी फील कर रही है एक्सप्रेस करना चाहते हैं बट कर नहीं पा रहे हैं। देखिए, यहाँ पे इस पर्सन में थोड़ा सा मैं बोलूँगी एटीट्यूड ईगो इनमें भी है और शक कर रहे हैं आजकल, आप पर शक कर रहे हैं ये। आप पर ही शक करने लगे हैं और ये गाइडेंस की एनर्जी है तो ये किसी से भी गाइडेंस ले रहे हैं, किसी फीमेल से ले सकते हैं, किसी फ्रेंड से ले सकते हैं, किसी से ये गाइडेंस ले रहे हैं कि मैं क्या करूँ। अगर किसी तरह का इनको सपोर्ट नहीं मिला, फादर या फादर फिगर फैमिली पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं तो वो काफ़ी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनको लग रहा है ना कि आप फ्लर्ट कर रहे हो, आप किसी से बात कर रहे हो, आपकी ज़िंदगी में कोई आ गया है, आखिर क्या वजह हो सकती है। लेकिन आप क्यों नहीं समझ रहे हो कि वो सो नहीं पा रहे, वो आपके साथ प्यार करना चाहते हैं, उन्हें आपके साथ आगे बढ़ना है, वो सॉरी भी कह रहे हैं, लेकिन उन्हें मौका देना चाहिए। ठीक है? तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर ने काफ़ी कोशिश की, काफ़ी मेहनत की, ठीक है? लेकिन शायद ना आप समझ रहे हो, ना इनकी फैमिली समझ रही है, ना समय समझ रहा है, ना इनका लक समझ रहा है। तो ये पर्सन कहना चाहते हैं कि आप बदले बदले से क्यों लग रहे हो, क्यों, क्या मतलब उनको भी लग रहा है कि आप फ्लर्ट कर रहे हो, किसी और के साथ हो, तो शक वाली है, फ्लर्टिंग वाली एनर्जी है, तो इस तरह के उनके मन में थॉट्स आ रहे हैं, मतलब गलत फहमियाँ इन्होंने पाल रखी है, ठीक है। आप किसी से बात करते हो, किसी से दोस्ती करते हो, तो इनको डाउट लगता है, क्योंकि आप इतनी अट्रैक्टिव हो, इतनी खूबसूरत हो कि कोई भी आपको पसंद कर सकता है। तो ये गाइडेंस भी ले रहे हैं, लेकिन करूं तो मैं क्या करूं। लेकिन कहीं ना कहीं मैंने कहा ना, कुछ बातें हैं जो ये छुपाते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा इनके अंदर कहा ना ईगो एटीट्यूड इनके अंदर खुद है, ठीक है। चाहे ये फाइटिंग अपने आप से फाइट कर रहे हैं, जेलस फील कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, लेकिन ये आपको छोड़ भी नहीं पा रहे हैं, ना खुलकर आपको स्पेस दे रहे हैं और ना ही खुलकर आपको अपनी लाइफ में एक्सेप्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे है कि वो आना चाहते हैं, लेकिन देखिए द हैंडमैन की एनर्जी आप देख लो, अभी भी ब्लॉकेज आ रहा है जजमेंट में, तो कुछ सपने हैं, कुछ डिसीजन है, इसमें थोड़ा मुझे डिले लग रहा है, लेकिन कह रहे हैं कि मुझे डिसीजन लेना है, मुझे बात करनी है। तो इनके मन में कुछ गलत फहमियाँ भी हो गई है, क्योंकि लेजीनेस की सिजोफ्रेनिया की एनर्जी है, तो ये अकेलेपन में बहुत सारे निगेटिव एनर्जी भी इनके पास आ जा रही है, निगेटिव थॉट्स भी आ जा रही है, और ये गुस्सा आप पर किसी और पे भी उतार सकते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पे अपने लक को कोस रहे हैं, अपनी किस्मत को कोस रहे हैं, लेकिन मैं क्या करूं, ये माफ़ी भी मांगना चाहते हैं, लेकिन आप इनको समझो कि ये कहना चाहते हैं तुम मुझे समझो, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूंगा, क्योंकि मैं तुम्हें कह सकता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी में बहुत मायने रखते हो या रखती हो, लेकिन मैं कह नहीं पा रहा हूँ, ना तुम्हें समझा पा रहा हूँ, ना मैं तुम्हें स्टेबिलिटी दे पा रहा हूँ, लेकिन मैं दूंगा या दूंगी।
ठीक है, जो हुआ सो हुआ, उसे भूल जाते हैं। मैं बहुत अकेला रह गया हूँ, मैं अंदर घुट रहा हूँ, घुटन वाली एनर्जी, आइसोलेशन की एनर्जी है। हर कोशिश करो, हर मेहनत कर रहा हूँ, कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, ठीक है। या बातचीत होती है, फाइटिंग हो जाती है, या फिर आप कुछ कह देते हो वो सुन लेते हैं, फिर वो दिल पे लगा लेते हैं, फिर अपना एटीट्यूड ईगो में आ जाते हैं, फिर अंदर ही अंदर घुटन सी एनर्जी इन्हें होने लग रही है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर किसी ना किसी से आपको लेकर, रिश्ते को लेकर किसी से बातें कह रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, गाइडेंस ले रहे हैं कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ। लेकिन इनके लिए फाइनेंस भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, अपना पोजीशन भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, अपना लाइफ स्टाइल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन करूं तो मैं क्या करूं, मैं अपने आप को बदलना चाहता हूं। कहने का मतलब अपनी पावर को बरकरार रखना चाहते हैं और आप इन्हें मौका नहीं दे रहे, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी की बात आई। ये सॉरी कह सकते हैं, अपनी पावर में भी आ सकते हैं, फाइट भी कर सकते हैं, लेकिन ये आइसोलेशन की एनर्जी है, इनको चार्ज होना है, ठीक है। ये चार्ज होंगे, ये कंपैरिजन करें कि जो चाहते थे आप या जो वो चाहते थे वो सब कुछ होता था, लेकिन अब नहीं हो रहा। तो कंपैरिजन कल आज में कर रहे हैं या फिर आप पे डाउट कर रहे हैं, शक कर रहे हैं, लेकिन इस खालीपन में इनके दिमाग में निगेटिविटी भी आ रही है, लेकिन ये माफ़ी भी मांगना चाहते हैं। तो देखिए ये गुस्से गुस्सा फाइट करने के बाद जो एनर्जी आती है ये प्यार में बदल जाती है। लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर the fool की एनर्जी में आ रहे हैं, ऐसा वो कहना चाहते हैं। मेहनत करें, लेकिन the handman है, देख लीजिए बाबू अभी भी थोड़ा ब्लॉकेज है, ठीक है, लेकिन ये आ रहे हैं आपके साथ बात करना चाहते हैं, कुछ मन में डाउट है उसे क्लियर भी करना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं, आपकी आवाज़ों से ये सुनना चाहते हैं, आपको देखकर कहीं आप उनके हो या किसी और के साथ हो। तो इस तरह की एनर्जी उनके मन में है। ट्रैवल दिख रहा है व्यूअर्स जी, ट्रैवल हो रहा है, पुरानी बातों को भुलाकर एक नई शुरुआत चाहते हैं, सेपरेशन को एंड करना चाहते हैं और एक नई शुरुआत चाहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ लगता है किसी प्रॉब्लम में है, यहाँ से निकलना भी चाहते हैं, लेकिन लक इनको सपोर्ट नहीं कर रही, ठीक है। तो सेपरेशन एंड करना चाहते हैं और आपके साथ प्यार और ट्रैवल भी करना चाहते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर द सन की एनर्जी में आ रहे हैं, सेपरेशन एंड करना चाहते हैं, लेट गो करना चाहते हैं और आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। लेकिन रही बात जजमेंट की, तो आने वाले टाइम में जरूर डिसीजन लेंगे। इस वक्त आपको प्यार ऑफर करना चाहते हैं, अपनी पावर में आना चाहते हैं, अपने जो अलोन वाली एनर्जी है उसको चार्ज कर कर घुटन की एनर्जी से निकलना चाहते हैं और अपने लाइफ स्टाइल, अपने फोकस, अपनी पावर, अपनी एनर्जी को लेकर कुछ करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं। मेहनत करियर, बिजनेस, जॉब पर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो दिख रहा है द सन की एनर्जी है, बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आ रहे हैं, सेपरेशन एंड करना चाहते हैं, लेकिन इनके मन में जो शक है, डाउट है, उसे क्लियर कर कर रिश्ते में एक नई शुरुआत चाह रहे हैं, ऑफर करना चाह रहे हैं। तो ये है आपके पार्टनर की सुबह की एनर्जी। डाउट भी है कि आप फ्लर्ट कर रहे हो, शक भी है, लेकिन आपका पीछा छोड़ने वाले ये इंसान नहीं है। इस तरह की एनर्जी है, क्योंकि आप ब्यूटीफुल हो, खूबसूरत हो और उनके लिए सब कुछ हो, ऐसी एनर्जी है। तो फाइटिंग से बचिएगा, गुस्से से बचिएगा। फाइटिंग है, गुस्सा है, प्यार है, ये सब कुछ है मिला जुला कर, लेकिन फिर भी मैं कहूँगी आप लोग अपनी एनर्जी को बैलेंस कर कर रखिएगा। तो ये है जी आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.